सरकारी स्कूल पहुंचे कलेक्टर, बच्चों से नाम पूछा तो बोले कि हम यहाँ नहीं पढ़ते, हम तो प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हैं। जी हाँ, मध्य प्रदेश के होशंगाबाद में कलेक्टर के सामने अपने नंबर बढ़ाने के लिए एक सरकारी स्कूल के शिक्षक ने प्राइवेट स्कूल और आंगनबाड़ी के बच्चों को सरकारी स्कूल की क्लास में बैठा दिया। कलेक्टर शीलेंद्र सिंह ने जब मासूम बच्चों से उनका नाम पूछा तो बच्चे बोले, हम स्कूल के नहीं हैं। दरअसल यहाँ के दुरागिया गांव के प्राथमिक स्कूल में बच्चे कम हैं। गुरुवार को जब कलेक्टर को चक निरीक्षण होना था, तब निरीक्षण से पहले ये सूचना लीक हो गई, जिसके बाद शिक्षक ने प्राइवेट स्कूल के बच्चों को सरकारी स्कूल में लाकर बैठा दिया। निरीक्षण के दौरान जब कलेक्टर द्वारा बच्चों का नाम पूछा गया तो बच्चे ने सहज भाव से बोल दिया कि वे होशंगाबाद के प्राइवेट स्कूल के हैं। कुछ ने कहा हम गांव की आंगनबाड़ी में पढ़ते हैं। कलेक्टर ने बच्चों की संख्या पूछी तो शिक्षक ने 19 बताई। इनमें से कमरे में मात्र सात बच्चे ही प्राथमिक स्कूल के निकले और बाकी निजी स्कूल और आंगनबाड़ी के बच्चे थे। इस कारनामे पर कलेक्टर शीलेंद्र सिंह ने शिक्षक रमेश कुमार वैद्य को फटकार लगाकर उन्हें निलंबित कर दिया है। इतना ही नहीं, उन्होंने स्कूल के अन्य शिक्षकों का वेतन रोकने के भी निर्देश दे दिए हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.